कि जीवन के छोटे छोटी बातें ही बड़े बड़े सत्यों को उजागर करती है और एक रास्ते का निर्माण करती है।
व्यक्ति के जीवन में जो संघर्ष आते हैं ना, वो उसको बनाते हैं।
जी।
तो सबसे बड़ी चुनौती ये होती है कि जब आपके जीवन में इस तरह के संघर्ष हों, परेशानियां हों, तो उसमें आप अपने व्यक्तित्व को टूटने ना दें।
जी। आज के डिजिटल युग के अंदर जो बच्चे हैं 7-8 घंटे वो मोबाइल पे बिताते हैं, स्मार्टफोन पे बिताते हैं। साहित्यकारों के लिए आप क्या कहना चाहेंगे कि बच्चों के लिए किस तरह का साहित्य लिखें?
लिखने के लिए लेखक को बच्चा होना पड़ेगा। क्या आपके भीतर वो बच्चा जीवित है जो था बचपन में?
जी जी।
अगर वो आपने वो जीवित रखा हुआ है तो फिर आप लिखिए। एक प्रदर्शनी लगी हुई थी तो एक शायद 7वीं 8वीं की छात्रा होगी, वो कोने में खड़ी हुई। फिर मैंने बुलाया, मैं कि बेटे इधर आओ, कोई किताब चाहिए क्या? हाँ।
जी।
कौन सी किताब चाहिए? ऐसे इशारा किया। किताब का नाम था लड़कियों का इनकलाब जिंदाबाद। मैंने कहा इसकी कीमत 20 रुपये है, तुम्हारे पास 20 रुपये हैं? तो उसने ऐसे मुट्ठी थी, मुट्ठी ऐसे खोली, एक 10 का नोट था और एक 2 रुपये का सिक्का था।
क्या?
उसके पास 20 रुपये नहीं थे, लेकिन वो किताब चाहती थी। ये बड़ी महत्वपूर्ण बात है। अपनी संवेदना को बचा कर रखना, बनाए रखना बहुत ज़रूरी है।
जी, बहुत बढ़िया।
बिना संवेदना के बेहतर रचना नहीं लिखी जा सकती।
दोस्तों, Beyond Boundaries में आपका स्वागत है। हर बार की तरह से आज इस मंच पर एक बहुत ही विशेष मेहमान है जो किसी परिचय के मोहताज नहीं है। हरियाणा ही नहीं पूरे भारतवर्ष के अंदर साहित्य में इनकी तूती बोलती है। हमारे साथ हैं Dr Ashok Bhatia, जो एक वरिष्ठ साहित्यकार होने के साथ साथ लघु कथा के प्रसिद्ध हस्ताक्षर हैं। भारत के अंदर एमए के अंदर गोल्ड मेडलिस्ट हैं। 72 शोध पत्र इनके प्रकाशित हुए हैं। 47 पुस्तकों का इन्होंने प्रकाशन किया है। लघु कथा और आलोचना के अंदर इनका विशेष काम है। हिंदी विभागाध्यक्ष के पद से ये रिटायर हुए हैं गवर्नमेंट महिला कॉलेज करनाल से। दोस्तों, इनके बारे में हम जितनी बातें करें उतनी, जैसे सूरज को दीपक नहीं दिखाया जा सकता, बिल्कुल उसी तरह से ही डॉक्टर भाटिया का व्यक्तित्व है। उनके बारे में बात करना, उनके बारे में बताना ठीक वैसे ही है जैसे एक दिया सूरज के बारे में बात कर रहा हो।
तो दोस्तों, हम स्वागत करते हैं इस मंच पर डॉक्टर अशोक भाटिया का। सर, स्वागत है आपका और हमारा ये सौभाग्य है आज आप इस मंच पर हैं और आपके माध्यम से हम साहित्य के नए नए द्वार खोलेंगे, उनसे पर्दा उठाएंगे और बहुत सारी बातें मुझे और मेरे दर्शकों को जानने को मिलेंगी।
बहुत बहुत शुक्रिया
सर, शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रश्न से। आपने कविता में, आलोचना में, व्यंग में, बाल साहित्य में, संस्मरणों में बहुत सारी विधाओं में काम किया है और एक लेखक के लिए उसकी विधा उसके आत्मा की आवाज़ होती है। तो सबसे नज़दीक कौन सी विधा आपके सबसे नज़दीक है? किस विधा ने सबसे ज़्यादा संतोष और पहचान आपको दिलाई है, हम ये जानना चाहेंगे।
डॉक्टर मुकेश जी। पहले तो बियॉन्ड the boundaries में बुलाने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। दरअसल रचनाकार जब लिखता है तो किसी एक विधा को ध्यान में करके नहीं लिखता,
जी जी सर।
उसने अपने आप को व्यक्त करना है। इसलिए ज़्यादातर लेखक एक से ज़्यादा विधाओं में लिखते हैं।
जी।
आप देखिए, अज्ञेय का बहुत बड़ा नाम है हमारे यहाँ, जयशंकर प्रसाद का बहुत बड़ा नाम है। दोनों कविता में भी और गद्य की अलग अलग विधाओं में भी बराबर उनकी लोकप्रियता रही।
जी सर।
तो मेरी 7 विधाओं में मेरी पुस्तकें हैं, 47 हैं, 1-2 प्रेस में हैं।
जी।
तो संतोष तो देखो रचनाकार को होता है, जिस भी रचना को आप गहराई से लिखोगे, डूब कर लिखोगे तो पार हो जाओगे।
जी, बहुत बढ़िया।
लेकिन पहचान की बात कुछ अलग होती है। लघु कथा ने मुझे इस तरह से थामा है कि वो मुझे छोड़ने को तैयार नहीं। मैं कई बार लघु कथा से हटकर कविता में जाना चाहता हूँ, उपन्यास लिखना चाहता हूँ, लेकिन एक से एक नए प्रस्ताव आते हैं।
क्या बात, क्या बात।
तो लघु कथा ने मुझे एक तरह से बांध लिया है। मुझे लघु कथाकार के रूप में ही ज़्यादातर पहचाना जाता है।
रविंद्रनाथ टैगोर ने एक बार कहा था, मनुष्य का कर्तव्य उसके मन के बंधन में नहीं होना चाहिए, उसे मुक्त मन से हर विधा में बात करनी चाहिए। ऐसा ही व्यक्तित्व आपके सामने है कि आपने 7 अलग अलग विधाओं में लिखा, लेकिन लघु कथा आपके करीब है। आपकी लघु कथा में यात्रा कैसे शुरू हुई, कैसे ये बीज अंकुरित हुआ आपके अंदर कि आपने लघु कथा के जरिए साहित्य को आयाम, एक बड़ा आयाम देना है, बड़ा विस्तार देना है?
ये तो मतलब <clears throat> सहज रूप से कुछ हो जाता है, बाद में पता लगता है कि ये क्या हो गया।
जी सर।
जनवरी 1977 की बात है।
जी।
मैं गवर्नमेंट कॉलेज कालका में था कच्ची नौकरी पर। तो रात के वक्त जा रहा था और एक ढाबा देखा, बिल्कुल सुनसान था। तो उसको देखकर मन में आया कि अगर इसके कोई बर्तन उठा के लिए तो ये क्या करेगा।
तो अचानक मैं वहाँ रुका और गाना आ रहा था रेडियो पर, तो अंदर से आया, वो कहते हाँ बताइए।
जी।
तो मेरे मन में मैंने उससे पूछा, मैं कहा ये आप इस तरह से ढाबे को खुला छोड़कर ना जाया करो, नहीं तो लोग कड़छी पतीले लोग आम उठा लेते हैं।
क्या बात है।
तो वो गदगद हो गया और हाथ बांध कर खड़ा हो गया। तो इसको मैंने लघुकथा में बांधा अपराधी नाम से। अब मुकेश जी, आपको जानकर हैरानी होगी, हमारे यहाँ लघुकथा में ये राधेश्याम भारतीय तो अच्छी तरह जानते हैं, बैठे यहाँ।
जी। जी।
जगदीश कश्यप लघुकथा में संघर्ष करने वाले प्रमुख रचनाकारों में से एक था। समग्र एक पत्रिका दिल्ली से निकलती थी, उसका लघुकथा विशेषांक निकालना था, तो उन्होंने रचनाओं का चयन करना था और पोस्ट कार्ड पर उसने लिखा, जब मैंने अपराधी लघुकथा भेजी तो उसने कहा कि सैकड़ों लघुकथाएं आईं, उनमें से ये तुम्हारी रचना भी चुनी गई है।
जी। क्या बात है,
तो मेरे लिए ये बहुत उत्साहवर्धक बात थी। वास्तव में क्या होता है, कोई रचना आपकी प्रकाशित होती है तो आपका ध्यान खींचती है कि ये विधा क्या है, इसमें और कौन कौन लोग कैसे कैसे लिख रहे हैं, अच्छे लेखक कौन से हैं। हम अच्छी रचनाएं पढ़ने लगते हैं और कई बार वो विधा हमको खींच कर ले जाती है।
क्या बात।
तो मुकेश जी, मुझे इस विधा ने इसी तरह से खींचा। ये 1978 में समग्र का विशेषांक निकला और जनवरी 77 में ये लघुकथा लिखी गई थी।
जी।
ये मेरी पहली लघुकथा थी, अपराधी लघुकथा।
अपराधी आपने नाम बताया ना, क्या बात है, क्या बात।
लेकिन उसके बाद फिर मैंने इधर उधर देखा, सारिका तब की केंद्रीय कहानी पत्रिका थी, उसमें लघुकथाएं भेजी, उसमें छपी।
जी।
दैनिक ट्रिब्यून निकलता है चंडीगढ़ से, उसमें छपी। पंजाब केसरी जलंधर से निकलता है, उसने बहुत सी लघुकथाएं छापी। तो इस तरह मैं धीरे धीरे कथा बिंब का लघुकथा विशेषांक था 1981 में मुंबई से, उसने लघुकथा छापी मेरी पीढ़ी दर पीढ़ी। तो ये एक क्रम चल निकला। तो मुझे लगा कि मैं लघु कथाएं लिख सकता हूँ और बेहतर लिख सकता हूँ। सन 1975 का एक वाक़या आपको बताता हूँ जी।
जी।
16 सितंबर 1975 को धर्मयुग में लक्ष्मीकांत वैष्णव की एक लघुकथा छपी, लोग। वो आपातकाल के खिलाफ थी और वो इतनी प्रतीकात्मक और इतनी अच्छी पत्रिका थी कि अम्बाला छावनी के इंग्लिश बुक डिपो पर खड़े खड़े मैंने वो लघुकथा पढ़ी और उसने मेरे जेहन में ऐसे हलचल मचा दी, तो मैं लघु कथात्मक रूप में सोचने लगा।
जी। जी। क्या बात,
अब आदमी जिस तरह सोचता है, कोई कविता में सोचता है, कोई व्यंग में किसी की अपने आप अंदर अंदर बुनावट होने लगती है, तो मैं लघुकथा में सोचने लग गया।
क्या बात।
एक तो आधार ये था मेरी यात्रा का। दूसरा फिर मेरे अंदर जो उत्साह बना, मैं आपको बताऊं जी, बड़ा उत्साही व्यक्ति हूँ, अब भी उत्साह की कमी नहीं है, उम्र की बात अलग है।
जी। जी सर।
तो लघु कथा की प्रतियोगिताएं तब हुआ करती थी और अखिल भारतीय प्रतियोगिताएं होती थी। कंप्यूटर वगैरह तो 90 के बाद आए, तो उसमें मैंने लघु कथाएं भेजनी शुरू की जी। 1982 में फेफाना राजस्थान से भूख लघुकथा अखिल भारतीय स्तर पर द्वितीय रही, तो मुझे और उत्साह बढ़ा मेरा।
क्या बात।
फिर चौथा चित्र कहीं उत्तर प्रदेश के एक संस्था ने प्रथम पुरस्कृत की, फिर रंग प्रथम पुरस्कृत हुई। ये सारी घटनाएं 84-85 सन तक हो चुकी थी। तो तब तक लघुकथा ने मुझे पूरी तरह से बांध लिया था। तो मैं क्या छोड़ूं उसको, वही मुझे छोड़ने को तैयार नहीं है जी।
क्या बात है, क्या बात, क्या बात, बहुत बढ़िया।
तो ये था जी यात्रा का।
दोस्तों, मुंशी प्रेमचंद ने एक बार कहा था कि जीवन के छोटे छोटी बातें ही बड़े बड़े सत्यों को उजागर करती है और एक रास्ते का निर्माण करती है। वही सर आपके साथ हुआ। अपराधी और भूख जैसी लघु कथा प्रकाशित होने से आपको प्रेरणा मिली और प्रेरणा एक शक्ति होती है जो व्यक्ति को आगे ले जाने का काम करती है। अब आपसे प्रश्न ये है कि अंधकार के गर्भ से ही प्रकाश का जन्म होता है और एक लेखक के आगे भी बहुत सारी चुनौतियां आती हैं। उन चुनौतियों को पार करके और ज़्यादा वो सक्षम बनता है और आगे की यात्रा तय करता है। आपकी इस यात्रा में, क्योंकि ये माना जाता है कि एक लेखक की जो यात्रा होती है वो समुद्री जहाज की तरह से होती है। समुद्री यात्रा के करते करते कभी तूफान आते हैं, कभी शांति का सामना करना पड़ता है, तो ये सारी चीज़ें आपके सामने आती हैं। तो ऐसा कौन सा तूफान कभी आया है, ऐसी कौन सी चुनौती का आपको सामना करना पड़ा अपने लेखन के कार्य में?
ये कुरेदने वाला सवाल किया आपने।
जी सर।
दरअसल क्या है कि व्यक्ति के जीवन में जो संघर्ष आते हैं ना, वो उसको बनाते हैं।
जी।
वो उस समय तो वो सोचता है कि मैं जीवन से परेशान हो रहा हूँ और मेरे जीवन में वो सब कुछ आया। आपको क्या बताऊँ, सन 1976 में मैंने MA किया था और सन 86 में मैं पक्की नौकरी लगा और 10 साल में मैंने मतलब 40-42 के करीब साक्षात्कार दिए होंगे।
जी। जी। जी सर।
तो कहीं लगा भी तो जहाँ वहाँ की अव्यवस्था पर अगर उंगली उठाई तो उन्होंने कहा जी तुम्हारी ज़रूरत नहीं है यहाँ पर। तो अन्याय के खिलाफ मन में आक्रोश होता था।
जी।
तो उस आक्रोश को संभालना और इस बेरोज़गारी के दौर के बीच में अपनी संवेदना को बनाए रखना, ये एक बहुत बड़ी चुनौती थी।
क्या बात। जी।
जब आप संवेदना को बनाए रखने की और अपने अन्याय को समझने की और फिर उसको व्यक्त करना अपने आप में इतनी बड़ी चुनौती इसलिए हुआ कि मेरे लिए बेरोज़गारी एक सबसे बड़ा मुद्दा था। ये थोड़ा सा पीछे छूट गया था, लेकिन फिर भी 1986 तक होते होते मेरी 3-4 पुस्तकें फिर भी आ चुकी थी।
जी।
तो सबसे बड़ी चुनौती ये होती है कि जब आपके जीवन में इस तरह के संघर्ष हों, परेशानियां हों, तो उसमें आप अपने व्यक्तित्व को टूटने ना दें, अपनी संवेदना को बनाकर रखें और अपनी रचनात्मक शक्ति का और शैल्पिक शक्ति जो है आपकी, उसका विकास करते रहें।
जी। बहुत बढ़िया। जी।
यही सबसे बड़ी चुनौती थी और जैसे कैसे मैं उसको बचा कर रख सका, इसीलिए बाद में इतनी पुस्तकें और अब जो लेखन कार्य चल रहा है, यही बहुत बड़ा कारण था।
बहुत बढ़िया। दोस्तों, दुनिया के अंदर जितने भी सफल लोग हैं, जितने भी महान लोग हैं, उनके सामने भी ये सारी चुनौतियां और संघर्ष आते हैं। जब व्यक्ति सफ़र करता है, सड़क पे चलता है तो ठोकरें भी लगती हैं, लेकिन एक बड़ा व्यक्ति वही होता है जो उन आगे रास्ते में आए पत्थरों को सीढ़ी बनाकर उसको पार कर जाता है। तो यही डॉक्टर भाटिया ने भी किया। वो 10 साल का जो पीरियड इनके सामने रहा, उन चुनौतियों को उन्होंने पार किया और आज हमारे सामने, पूरे देश के सामने एक उदाहरण के रूप में, लघु कथा हस्ताक्षर के रूप में इनको जाना जाता है। सर, आपसे ये प्रश्न करना चाहेंगे कि कहानी जितनी सरल होती है, जितनी साधारण होती है, उतनी पाठकों के मन को छूती है। और आपने एक लंबी यात्रा तय की है लघु कथा के क्षेत्र में और विधाओं के क्षेत्र में। आपने समकालीन जो साहित्यकार हैं और अपनी विधा के अंदर जो आपने शुरू में लिखना शुरू किया और अब उसमें क्या अंतर देखते हैं, किस तरह से ये चीज़ें बदली हैं समय के साथ?
हालांकि मुकेश जी, लघुकथा को जो उसका नया रूप है जो 72-73 से शुरू हुआ, तो बहुत ज़्यादा समय तो उसका नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी क्योंकि शुरुआत में 72-73 से यह संघर्ष कर रही थी, उस समय जो लेखन था, मुझे याद है सन 72-73 में सारिका का लघुकथा विशेषांक आया था।
जी जी जी।
कमलेश्वर उसके संपादक थे।
जी।
तो कमलेश्वर नए से नए प्रयोग करने में माहिर रहे हैं, आप जानते ही हैं।
जी।
तो जिस तरह से वो विशेषांक आया तो रातों रात बहुत सारे लेखक पैदा हो गए। युवा पीढ़ी थी वो सारी की सारी, उनमें बहुत सारे अलेखक भी थे, लेकिन क्योंकि छोटी छोटी रचनाएं लिखी जाती हैं तो उनको लगा कि हम भी लिख सकते हैं।
जी जी।
तो नेता पर, पुलिस पर, महंगाई पर, ऐसा नहीं है कि वो रचनाएं निरर्थक थी, वो अपने समय की उपज थी, लेकिन उसमें वो शिल्प और वो सौंदर्य और वो जो रचनात्मकता होती है या जो कल्पनाशीलता होती है, वो उन रचनाओं से लगभग गायब थी।
जी।
सीधे सीधे व्यंग की एक उथली सी धार उनमें ज़रूर दिखाई देती थी।
जी।
ये तो शुरुआती दौर था, लेकिन लघु कथा पर मुकेश जी फिर उस समय के लेखकों ने भी लिखना शुरू किया, कहानीकारों ने, ज्ञान रंजन ने कहा, मृणाल पांडे ने कहा, दूसरे आलोचकों ने कहा, और किसी ने तो ये भी कहा कि लघु कथा में अति हो रही है, किसी ने ये भी कहा कि ये इंस्टेंट किस्म की कहानियाँ हैं। तो सारी चीज़ें आई और किसी ने इसको सही ढंग से लिया। रमेश बत्रा जैसे लोगों ने, भगीरथ ने, चित्रा मुदगल ने, उन्होंने सही ढंग से लेकर अपनी रचना और आलोचना से इसको आगे बढ़ाया।
जी।
तो आज अगर हम देखते हैं, जैसे आप यात्रा की बात कर रहे हैं, अगर पहले 20 वर्षों 25 वर्षों से इधर के 20-25 वर्षों की तुलना करें तो दो प्रवृत्तियां इधर और तेज़ी से उभर कर आई हैं जो पहले नहीं थी।
जी।
एक तो नारी सशक्तिकरण उसमें बड़े बेहतर तरीके से आया है स्त्री को लेकर। वो इसका कारण एक ये भी है कि पिछले 20-25 वर्षों में स्त्री लेखिकाएं हमारे यहाँ बहुत आई हैं, और वो एक बड़ी स्वागत योग्य कदम इसलिए है कि बहुत सारा ऐसा था जो उन लघुकथाओं में आ नहीं रहा था, जो स्त्री समाज ही व्यक्त कर सकता था।
बहुत। जी जी
परिवार को जितना स्त्री समझती है कभी पुरुष नहीं समझता है, क्योंकि उसकी संवेदना ही उस तरह की है।
जी
वो परिवार उसी से बढ़ता फलता फूलता है और वो छोटा छोटा रेशा रेशा वो जानती है। तो एक तो स्त्री पक्ष, और उसमें भी स्त्री समाज जो है वो अन्याय के खिलाफ खड़ा है। मुझे बड़ा अच्छा लगा। और ये इधर की बहुत सारी लेखिकाएं हैं। अभी राधेश्याम भारतीय कमल कपूर की बात कर रहे थे, उनकी एक लघुकथा बिल्कुल इसी तरह से है, जो बनी बनाई जो परंपराएं हैं जिनमें के गलत चीज़ें हैं उनको चुनौती देती हैं और पुनर्विचार को बाध्य करती हैं।
जी जी
और एक और प्रवृत्ति इधर उभर कर आई, वो है दलित संदर्भ की। तो नारी सशक्तिकरण नाम से अभी सुनीता प्रकाश का एक लघुकथा संग्रह आया है और वो बिल्कुल इसी तरह से है जो जिसमें प्रतिरोध दिखाई देता है।
जी।
इसी प्रकार डॉक्टर रामकुमार घोटड़ है राजस्थान के, उनका एक संग्रह आया था दलित समाज की लघु कथाएं, उसमें मेरा एक लंबा लेख था।
जी।
तो उसमें दलित के साथ जो अन्याय होता आया या जो अब अन्याय हो रहा है उसको लेकर प्रतिरोध की क्षमता उसमें दिखाई देती है।
जी।
तो ये प्रतिरोध जो है शुरू में भी रहा, लेकिन इधर इसकी दो प्रवृत्तियां बड़े साफ तौर से हमें दिखाई देती हैं। तो हमारी यात्रा में ये एक दो नए आयाम इसमें जुड़े हैं।
आपने बात की स्त्री विमर्श की, दलित विमर्श की, क्या लघु कथा के जरिए अंधविश्वासों पर भी चोट की गई है? अगर ऐसा है तो वो कितना सार्थकता से इस समाज के अंदर कुछ परिवर्तन की भूमिका में वो दिखता है हमें?
बहुत अच्छा प्रश्न किया मुकेश जी, इसकी तो बड़ी समाज को ज़रूरत है आज।
जी जी सर।
आप जानते हैं मेरी अपनी पुस्तक है अंधविश्वास रोग और इलाज
जी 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 जी, बहुत सुंदर पुस्तक है सर, मैंने पढ़ी है।
जी, 3 साल में उसके 8 संस्करण आ चुके हैं।
जी
ये एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल है और इसका एक संकटग्रस्त पहलू यह है कि लोग ये जानते नहीं कि ये अंधविश्वास है।
जी जी
ये एक नया संकट का पहलू है। मैं अब नाम नहीं लेना चाहता, एक अच्छे सजग लेखक को मैंने अंधविश्वास के खिलाफ एक रचना भेजी, तो उन्होंने मुझे कहा कि अब तो अंधविश्वास है ही नहीं समाज में।
जी।
तो फिर मैंने उन्हें 2-3 उदाहरण दिए, तो कहते नहीं अंधविश्वास तो है।
तो अंधविश्वास के एक तो उसको पहचानना और एक उसको इस तरह से रखना सामने कि वो तर्कपूर्ण ढंग से हमारे सामने प्रतिरोध की क्षमता पैदा करे रचनाकारों में।
जी।
मुझे सहसा याद आती है भगीरथ की एक रचना है फूली।
जी।
भगीरथ हमारे लघुकथा के भीष्म पितामह हैं और राजस्थान में रहते हैं। तो उनकी उस रचना में क्या है कि जो पति है उसको ना सुबह सुबह बाबूजी उनके आ जाते हैं। बाबूजी का मतलब है उनमें कोई आती है, फिर वो ऐसे ऐसे झूमते हैं और वो देखती रहती है भी, कहते हैं इसको भी कोई आने का टाइम है सुबह सुबह, भैया कोई भैंस है, चारा है, तुमने काम करना है, कैसे करेंगे?
हम्म।
तो वो रोज़ अपना ऐसे कर देता और वो बेचारी सारा काम वो खुद करती। एक दिन उसे लगा कि आज तो इसका इलाज करना चाहिए, आग ले आई जलाकर और ऐसे उसके पास किया। तो वो कहते ये कि ये क्या कर रही है, क्या आज तो मैं बाबूजी को भगा के रहूँगी, मेरे घर का नाश हो रहा है और ये अपना यहाँ सवेरे सवेरे आ जाते हैं।
हम्म। क्या
और बिल्कुल उसकी दाढ़ी के पास ले गए। तो उसके बाद तो उनको लगा कि दाढ़ी जल जाएगी और उसके बाद वो एकदम सीधा हुआ, उसका वो झूमना बंद हुआ और उठा और चारा लेकर वहाँ अपना भैंस के पास पहुँच गया।
क्या बात, बहुत बढ़िया।
ये फूली लघुकथा है। ऐसी लघुकथाओं की मुकेश जी इतना ज़रूरी सवाल है, हमारे समाज में बहुत ज़रूरत है। अंधविश्वास को लेकर अलग से एक लघुकथा संकलन की ज़रूरत है और लोगों से कहकर लिखवाया जाना चाहिए।
मैंने आपको विषय दे दिया एक नया।
जी, नया विषय मिल गया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया जी, ये काम मैं करूँगा।
सर बहुत बढ़िया। और आपके अलावा मुझे लगता है किसी से इतनी बढ़िया उम्मीद करी भी नहीं जा सकती जितना आपने आलोचना में और संकलनों में काम किया है, शायद ही पूरे हिंदुस्तान में किसी ने किया हो।
चलो मैं ये तो कुछ नहीं कह सकता मैं, चलो आपका शुक्रिया।
हरिवंश राय बच्चन जी ने एक बार कहा था, जीवन की चाल ज्यों ज्यों बदलती है उसी उसी प्रकार से साहित्य बदलता है। तो आपने वो यात्रा बड़े अच्छे से बताई कि स्त्री विमर्श जोड़ा गया, दलित विमर्श पे बहुत काम हो रहा है और अंधविश्वास पे भी काम हो रहा है, लेकिन और ज़्यादा करने की ज़रूरत है। सर, आगे बढ़ने से पहले मेरा प्रश्न यहाँ ये है कि लघु कथा क्या है और लघु कथा, एक अच्छी लघु कथा की पहचान क्या है, कैसे एक पाठक को पता लगे कि मैं एक अच्छी कथा पढ़ रहा हूँ?
बड़ा अच्छा मूलभूत सवाल आपने किया।
जी
ये वैसे अकादमिक किस्म का सवाल है।
जी जी, मैंने जान के पूछा क्योंकि इवन मैं भी अपने इंसाइट थोड़ा क्लियर करना चाहता हूँ कि पढ़ते हुए मेरे को पता लगे कि मैं जो पढ़ रहा हूँ वो किस स्तर का है।
हाँ जी, देखिए, एक पूरा बगीचा है, वो एक उपन्यास की भांति है,
जी जी,
और एक छोटी सी क्यारी है, वो एक कहानी की भांति है,
बहुत बढ़िया,
और उसमें फिर एक गमला है जिसमें एक पौधा लगा हुआ है, उसमें एक फूल उगा हुआ है, वो एक लघुकथा है।
बहुत बढ़िया।
ये उपन्यास और कहानी और लघुकथा का अंतर है।
फिर पूछें लघु कथा क्या है, तो इस पर तो लंबी चौड़ी बात हो सकती है, एक बार पूरा आधे घंटे की इस पर बातचीत की जा सकती है।
जी सर।
वास्तव में क्या है, लघु कथा रचना है, कथा रचना है और एक क्षण की रचना इसको कहा जाता है। एक क्षण का मतलब ये नहीं कि एक पल में ही जो घटित हो गया वही रचना है, वो एक पल संवेदना का पल है।
जी।
मैंने जो महसूस किया, एक पल में कोई संवेदनात्मक क्षण मेरे भीतर आया या कोई एक विचार मेरे भीतर आया, फिर मैं उसको पल्लवित कर रहा हूँ, पुष्पित कर रहा हूँ, उसको एक कथा का अमली जामा पहना रहा हूँ, तो वो एक लघु कथा बनेगी।
जी। जी।
तो एक क्षण की रचना है, लेकिन उसमें कल्पना का बहुत बड़ा योगदान होता है। सामने सामने जो घटना घट गई, अगर हम उसको हूबहू लिख देंगे तो मुकेश जी वो कथा प्रसंग हुआ।
जी।
सारिका जब निकला करती थी तो 1995 में तो सारिका बंद हो गई ना, टाइम्स ऑफ india ने बंद कर दी थी।
जी। जी। जी।
वो क्या करते थे तो कुछ जगह पर तो लिखते थे लघु कथा, और जो लघु कथा नहीं होती थी उसको लिखते थे घटना कथा। वो सिर्फ घटना है, उसमें क्रिएटिविटी नहीं है, क्योंकि उसमें कल्पना नहीं है, उसमें उसकी मौलिकता नहीं है।
क्या बात।
बनी बनाई जो चीज़ है उसको उठाकर आपने रख दिया तो आप फिर रचनाकार तो नहीं हैं, वो तो आपने उठाकर रख दिया, वो कोई भी रख सकता है।
जी।
तो ये एक मौलिक सृजन है लघु कथा, इसमें कथात्मकता होती है, इसमें रचनात्मकता होती है और वो अपनी संक्षिप्तता में पूर्ण होती है। एक पूरी बात अपनी कह दे। मैं अभी आपसे एक आगे लघु कथा का जिक्र करूंगा, अब देखेंगे कि छोटी सी रचना है और अपनी बात को पूरी खूबसूरती से कह जाती है।
जी।
फिर उस
इसे हम आज के समय का साहित्यिक ट्विटर कह सकते हैं। जैसे ट्विटर पे छोटी सी एक लाइन में अपनी बात कही जा सकती है, तो लघु कथा के माध्यम से भी लेखक अपनी कल्पना के जरिए उस बात को दर्शकों तक कहानी के माध्यम से पहुंचाता है। तो हम इस तरह से कह सकते हैं
जी हाँ, हाँ, पर ये कलात्मक ट्विटर है बस।
कलात्मक ट्विटर है।
जी कह सकते हैं।
बहुत सुंदर। दोस्तों, एक बार रामधारी सिंह दिनकर जी ने कहा था कि जवानी एक किताब है जिसे तरीके से पढ़ा जाए तो वो समाज का भविष्य संवार सकती है। तो लघु कथा के क्षेत्र में आप युवाओं की क्या भूमिका देखते हैं, वो कितना ज़्यादा योगदान दे सकते हैं इस समय में, स्पेशली सोशल और डिजिटल युग के अंदर?
बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है जी, आपने सवाल तो चुन के रखा है।
जी सर।
मुझे अभी मैं बात कर रहा था लघु कथा की, तो एक रविंद्रनाथ टैगोर की दो संवादों की लघु कथा सुनिए आप, नाम है परंपरा।
जी। जी।
यह पेड़ जो तुम लगा रहे हो, इसके फल तो तुम खा नहीं पाओगे, फिर किस लिए लगा रहे हो?
क्या बात है, क्या बात।
दूसरा आदमी बोला, जिस पेड़ के फल मैंने खाए थे वो भी तो मेरा लगाया हुआ नहीं था।
क्या बात है, बहुत सुंदर,
ये परंपरा है।
बहुत बढ़िया।
और ये आपने जो युवाओं की बात, भूमिका की बात कही, ये जो वरिष्ठ रचनाकार हैं उनकी ये जिम्मेवारी है कि अगली पीढ़ी को वो तैयार करके जाएं, क्योंकि उनको भी किसी ने सिखाया है, और अगर नहीं भी सिखाया, वो भटके हैं, तो कम से कम युवा पीढ़ी को आपको दिशा निर्देश देने चाहिए।
जी। तैयार कर। जी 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 जी
तो वो क्या कर सकते हैं, आपने ये बड़ा अच्छा कहा।
जी।
भोपाल में कांता राय लघुकथा लेखन में बहुत सक्रिय हैं। उनकी एक संस्था है लघु कथा के परिंदे, उसके 60,000 सदस्य हैं और सभी युवा हैं, 100-200 को छोड़कर सभी युवा हैं।
क्या बात,
तो हर हफ्ते उनकी कोई ना कोई गोष्ठी होती है और उसमें वो कुछ ना कुछ वो चीज़ें डालते रहते हैं।
बहुत बढ़िया।
ये डिजिटल युग की आपने बात कही, तो ये जब तक डिजिटल युग में हम इस तरह से जुड़ेंगे नहीं डिजिटल चीज़ों के साथ, तब तक हम आगे बढ़ नहीं सकते।
जी जी।
बाकी तो मैं ये ज़रूर कहना चाहता हूँ कि युवाओं को ईमानदारी से बिना किसी के राग द्वेष के उनको बताना चाहिए कि क्या सही है और क्या सही नहीं है, देश हित में क्या है, समाज के हित में क्या है, बुराइयां कहाँ हैं, विसंगतियां कहाँ हैं और खूबसूरती कहाँ है, और उसको किस तरह से कहा जाना चाहिए।
क्या बात,
और इसके लिए कुछ ना कुछ कार्यशालाएं भी लगाई जा सकती हैं। तो इस तरह से हम आगे बढ़ सकते हैं।
बहुत बढ़िया। तो दोस्तों, युवाओं की एक महती भूमिका हो सकती है और स्पेशली उन वरिष्ठ साहित्यकारों को, उन लघु कथाकारों को आगे आना होगा और एक नई पंक्ति लीडर्स की, जैसे एक लीडर तैयार करके जाता है उसकी एक नैतिक जिम्मेदारी भी होती है, तो वही भूमिका वरिष्ठ साहित्यकारों की होनी भी चाहिए। सर, आपने बड़ी अच्छी बात की कि किस तरह से हमारे युवा इस विधा को और ज़्यादा आगे ले जा सकते हैं और बहुत बढ़िया इसमें काम कर सकते हैं, क्योंकि संभावनाएं तो बहुत हैं, है ना, लघु कथा के क्षेत्र में संभावनाएं बहुत हैं।
जी।
अज्ञेय की एक पंक्ति है, साहित्य एक साधना है जिसमें शब्द अपनी सीमाएं खो देते हैं। आपके दिल के करीब जो आपकी सबसे प्रिय लघु कथा है वो हम सुनना चाहेंगे आपसे।
आपने अज्ञेय की बात कही कि शब्द जो है वो
जी। अपनी सीमाएं खो देते हैं।
अपनी सीमाएं खो देते हैं।
जी।
मुझे अज्ञेय की ही पंक्ति याद आई कि वो कहते हैं कि शब्द जादू हैं, शब्द जादू हैं, मगर क्या यह समर्पण कुछ नहीं है।
क्या बात, क्या बात है, क्या बात है,
तो आप समर्पण भाव से कुछ भी करेंगे, डूब कर कुछ भी करेंगे, तो शब्द तो अर्थ खो जाते हैं, उसमें फिर भावनाएं, संवेदनाएं, विचार, कल्पनाएं, वो रचना को रचते हैं, वही रचनाकार को रचते हैं।
क्या बात, क्या बात।
थोड़ा सा मैं बाद में बात करूंगा, क्योंकि खुद मेरा सिद्धांत रहा है कि रचना के बारे में पहले कभी कुछ कहना नहीं चाहिए।
जी सर।
बाद में इसमें जो सामान्य हमारे जो श्रोता और दर्शक हैं वो शायद कुछ व्याख्या की अपेक्षा करें, तो मैं ज़रूर बताना चाहूँगा, क्योंकि आलोचक भी, समीक्षक भी ये काम करता है कि रचना में सौंदर्य कहाँ छिपा हुआ है।
जी। जी।
ये लघु कथा है मुकेश जी, तीसरा चित्र।
जी सर। स्वागत।
वृद्ध ने अपने कलाकार पुत्र को बुलाकर कहा, बेटा, तुझे मैंने जितनी शिक्षा दीक्षा देनी थी दे चुका, अब एक बार बच्चों पर 3 चित्र बनाकर मुझे दिखा दे तो मेरी चिंता दूर हो।
क्या बात,
पिता परीक्षा लेना चाहते हैं, बेटा जानता था।
क्या बात,
चित्र बनाकर उनके पास ले गया। पहला चित्र बहुत अमीर और स्वस्थ बच्चे का था। बच्चा नौकर की गोद में था। पिता बोले, वाह, रौब और अमीरी में भी बच्चे के चेहरे से असंतोष का भाव तुमने बखूब दिखाया है। पृष्ठभूमि में कार और वह बिना पत्तों का छोटा पेड़ बहुत कुछ कह रहे हैं।
क्या बात,
दूसरा चित्र मध्यवर्गीय बच्चे का था। पिता बोले, माता पिता का हाथ पकड़कर खड़ा यह बच्चा अपने मन की हालत खुद कह रहा है। बच्चे को सुंदर कपड़े पहनाकर माता पिता कितने खुश हैं, मानो उनका फर्ज इसी में पूरा हो गया हो।
क्या बात,
और पिताजी, यह तीसरा चित्र। पुत्र ने आखिरी चित्र आगे बढ़ाया। पिता ने देखा तो देखते ही रह गए। वाह, तुमने तो जैसे चित्र में जान फूंक दी है। मिट्टी के ढेर पर बैठा हुआ यह दुबला बच्चा कितना सहज लग रहा है। हवा में बिखरे बालों में से झांकती चमकीली आंखें कितनी अर्थपूर्ण हैं।
क्या बात,
जेब में मिट्टी भरकर उस पर हाथ यूं रखा है जैसे उसमें हीरे भरे हों। मिट्टी भरा यह हाथ यूं बढ़ा रहा है जैसे हमें खेलने के लिए बुला रहा हो। अच्छा, एक बात तो बताओ। जी कहिए। पिता ने पूछा कि पहले दोनों चित्र तुमने गीले रंगों से बनाए हैं, लेकिन इस चित्र को काली पेंसिल से क्यों बनाया है?
क्या बात,
पिताजी, इसकी बारी आई तो सब रंग खत्म हो गए थे।
रंग, क्या बात है,
बेटा धीरे से बोला और सुनकर पिता और भी गंभीर हो गए।
मार्मिक चित्रण। दोस्तों, एक लेखक की सबसे बड़ी खूबी यही होती है कि वो शब्दों के माध्यम से आपको वहां ले जाता है। जैसे सर की एक तीसरा चित्र लघु कथा ले गई होगी, मैं तो वहीं चला गया कि मैंने तीनों चित्र बनते हुए देखे अपने सामने, और दो कलर थे और एक ब्लैक एंड वाइट था। क्या शानदार, बहुत बढ़िया सर।
रचनाकार ना जब अपना धीरे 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 जैसे जैसे थोड़ा बहुत समझ आती है समाज में आगे बढ़ते हुए, अपना दृष्टिकोण जरूर विकसित करना चाहिए।
जी
ये देखने का नज़रिया ही है। आदमी करीब करीब आंख है और वो भीतरी आंख से ही देखता है और वही चीज़ों का विश्लेषण करता है। आपने प्रेमचंद का भी नाम लिया, आपने ये भी कहा कि लघुकथा सरल होती है।
जी। जी,
लघुकथा बाहर से सरल होती है, लेकिन उसके पीछे जो है ना विश्लेषण किया होता है लेखक का, क्योंकि अच्छा लेखक वर्णन नहीं करता, विश्लेषण करता है, लेकिन वो विश्लेषण उसके पीछे होता है।
बहुत बढ़िया
अब जैसे आप अनुमति दें तो मैं इस पर दो बात कहूँ।
सर।
इस पर कि हम समाज को किस तरह से देख रहे हैं।
सर सर स्वागत है।
हम समाज को धर्मों के लिहाज से, जाति के लिहाज से, राज्यों के हिसाब से, शहरों के हिसाब से, क्षेत्रों के हिसाब से देखते हैं, लेकिन रचनाकार इन सब से ऊपर उठकर देखता है। अगर वो अपनी सीमाओं से ऊपर नहीं उठेगा तो रचना में उसकी सीमाएं बनी रहेंगी,
क्या बात।
तो उसमें फिर वो नज़र आएंगी वो सीमाएं। अब इसमें क्या है, समाज के तीन वर्ग तो हैं ही हैं आर्थिक धरातल पर, और आप देखेंगे कि तीनों की सोच, चाहे वो किसी जाति धर्म के हों, उनकी जो आर्थिक स्थिति है उसके हिसाब से उनकी सोच बनती है। एक जो मजदूर है जिसको शाम को 500 रुपये मिलते हैं, वो किसी धर्म का हो, किसी जाति का हो, किसी राज्य को हो, उसको शाम को दाल और चावल खाना है और वो पकाना है और अपने बच्चों को देना है, और सुबह के लिए फिर दोबारा से भात की फिक्र करनी है। उन सब की अपनी सोच है। तो हमें चीज़ों को थोड़ा सा सोचने के बारे में नज़रिया और आगे विकसित करने की भी ज़रूरत है।
जैसे जैसे हम साहित्यिक रूप से वृद्ध होते चले जाते हैं, हमारी बौद्धिक क्षमता बढ़ती चली जाती है, वैसे वैसे मुझे लगता है कि हम अद्वैत की वेदांत फिलोसफी की तरफ चले जाते हैं, जिसमें कहा जाता है कि पूरी 360 हमें नजर आना शुरू हो जाता है। ये पूरी दुनिया एक ही तत्व से मिलके बनी है और विश्लेषण करते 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 हम सब एटॉमिक लेवल पे आ जाते हैं, जैसे आज का विज्ञान भी मानता है और हमारा अध्यात्म भी मानता है, यानी सब चीज़ की उत्पत्ति एक ही चीज़ से होती है। आलोचना और लघु कथा बिल्कुल दो किनारों की तरह से हैं। आप दोनों विधाओं में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लिख रहे हैं। कैसे बैलेंस बना लेते हैं, कैसे संतुलन साधते हैं, कैसे अपना समय किस तरह से आप प्लान करते हैं ताकि दोनों के साथ न्याय किया जा सके और अपने बाकी क्षेत्रों के अंदर भी परिवार के साथ, समाज के साथ, व्यक्तिगत अपेक्षाएं भी होती हैं, इच्छाएं भी होती हैं, उनके साथ कैसे संतुलन, और इस उम्र के अंदर भी। तो मैं तो इस मंच के माध्यम से आपको सैल्यूट भी करना चाहूँगा कि आप जो काम कर रहे हैं वो अपने आप में बहुत लोगों के लिए एक प्रेरणा का माध्यम भी है और वो तरीका भी है। के लिए एक प्रेरणा का माध्यम भी है और वो तरीका भी है।
मुकेश जी, बड़ा गहरा सवाल है आपका और कम शब्दों में इसका उत्तर देना इतना सरल नहीं है, क्योंकि समाज में दबाव बहुत होते हैं।
जी सर। जी।
मैंने अपनी बेरोज़गारी का जिक्र किया, उसके बाद फिर परिवार है और जहां आप नौकरी करते हैं उनके साथ हैं, आपका आस पड़ोस है, फिर समाज में उठना बैठना जाना और समाज को समझना है कि रचना और आलोचना दोनों के लिए समाज की समझ तो ज़रूरी है और दृष्टिकोण ज़रूरी है।
जी। जी।
दोनों धरातलों पर रचना और आलोचना में कोई फ़र्क नहीं, लेकिन लेखन के धरातल पर बहुत फ़र्क है। अगर मुझे कोई रचना लिखनी है तो सृजन के क्षेत्र में मेरे सामने समाज होगा, मेरे सामने जीते जागते पात्र होंगे, फिर मैं अपनी कल्पना में डूबूंगा, फिर मैं उस रचना को, कविता को या लघुकथा को या कहानी को बुनूंगा और फिर बुन करके फिर उसको अपने कागज़ पर उतारूंगा। इस बीच मैं समाज और समाज के पात्रों और अपने इन तिकड़ी के बीच में मैं द्वंद्व में मैं फंसा हुआ हूँ।
जी।
लेकिन जब हम आलोचना पर काम करते हैं तो उसमें रचनाकार, उसका दृष्टिकोण और उनकी रचनाओं का दृष्टिकोण और उन्होंने क्या लिखा है उसका विश्लेषण और उसका मूल्यांकन ये होगा।
जी।
वहाँ बौद्धिक धरातल ज़्यादा प्रमुख रहता है आलोचना में।
जी।
लेकिन यह है भी कि ना वो एक बड़ा दायरा है। जैसे लघु कथा पर मान लीजिए मेरा एक लेख आया कि उसमें जो मातृत्व भाव है उस पर मुझे काम करना है, तो फिर मातृत्व को लेकर पूरी दुनिया में जो उपन्यास या कविताएं जो भी मैंने पढ़ी उन सब का उल्लेख करना होगा। फिर भारतीय भाषाओं में क्या पढ़ा, फिर हिंदी में जो प्रमुख कोई ऐसी रचनाएं हैं जिसमें मातृत्व भाव या ममता का वो स्वर है उसको लेकर फिर यहाँ तक ये परंपरा लेकर फिर ये सारा का सारा विश्लेषणात्मक है, बौद्धिक काम है।
जी।
हालांकि इसमें संवेदना भी काम करती है क्योंकि रचना को पहचानने के लिए फिर संवेदना की भी ज़रूरत है। तो ये अपने आप ही स्विच ओवर होता रहता है, लेकिन एकांत दोनों के लिए चाहिए।
बहुत बढ़िया।
और सच बात यह है कि जैसे जैसे हमारा जीवन आगे बढ़ रहा है एकांत नहीं मिल रहा है। हम सोचते हैं कि हम सेवानिवृत्त हो जाएंगे तो फिर आराम से काम कर सकेंगे, लेकिन बच्चों की फिर अगली पीढ़ी हमारे पास होती है, फिर उसका भी दायित्व निभाना है हमने। और अपनी भागा दौड़ी में हमने कई बार अपने बच्चों को उस तरह से नहीं देखा होता जैसे उनके बच्चों को हाव भाव को हम देखते हैं।
जी। क्या बात।
तो मैं इसीलिए मेरे वो जो बालकांड हैं, आगे मैं जिक्र भी करूंगा, उसमें जो अपने मेरे दोते दोतियाँ जो हैं उन्हीं को लेकर मैंने और उनको थोड़ा बदल बदल कर मैंने लघुकथाएँ लिखी हैं।
जी सर।
इतनी बारीकी से हम अपने बच्चों को भी नहीं देख पाए।
क्या बात।
तो भागा दौड़ी में से ही फिर स्विच ओवर करके जैसे कैसे वक्त निकालना पड़ता है, तो बस इस तरह से चलता है जी।
हाँ, अब यहाँ प्रश्न ये उठता है कि इस सब जो शक्ति आपको मिलती है उसका प्रेरणा का पुंज कहाँ से है, वो स्रोत कहाँ से है जहाँ से ये गंगोत्री उत्पन्न होती है?
ये तो कई सारे होते हैं। दरअसल प्रेरणा का जो प है ना, इसके ऐसे कई सारे शब्द हैं आगे।
जी। जी।
प्रकाशन प से, प्रेमिका प से, पत्नी प से, और प्रकाशन और पुरस्कार, ये सारे प्रेरणा के स्रोत हैं।
जी।
एक रचना आपकी छपी नहीं और आप बल्लियों उछलने लगते हैं।
क्या बात।
मैं आपको सच बताऊं, और ये लगती कमज़ोरी है लेकिन ये सहज है मनुष्य के साथ।
जी।
मेरी पहली रचना, मैं बीए द्वितीय वर्ष का छात्र था, तो जा रहा था तो रास्ते में ट्रक के नीचे एक व्यक्ति कुचला हुआ देखा। भूख बहुत लगी हुई थी, लेकिन घर आया तो माँ ने कहा तू रोटी खा ले, तेरे को भूख बहुत थी।
जी।
मैं कहा मुझे भूख नहीं है। और वो दृश्य आंखों के सामने रहा और मुकेश जी दो पंक्तियां निकली कविता की, वो मेरी पहली पंक्तियां थी लेखन की, कि वक्त एक ट्रक है,
जी। क्या बात,
वक्त एक ट्रक है, चालक जिसका शराबी है, न जाने भीड़ में से किसे कब कुचल डाले।
क्या बात, बहुत सुंदर।
और ये लिखी और फिर उन दोनों सरिता बड़ी लोकप्रिय पत्रिका थी, लाखों में बिकती थी, अब मुझे नहीं पता।
जी जी जी।
सरिता में भेजी और अगले अंक में वो आ भी गई।
क्या बात।
और उसको मैंने पता नहीं कितनी बार पढ़ा होगा, उसके ऊपर मेरा नाम था, नाम पड़ा होगा, और मुझे ऐसे लगा कि मैं लेखक बन गया हूँ और लोग मुझे ही पढ़ रहे हैं। ये जैसे आम उस वक्त जो भी सोचता है व्यक्ति, ऐसा ही मैं सोच रहा था। लेकिन इससे मुझे प्रेरणा मिली, मेरी संवेदनाओं को एक आधार मिला। ये रचना संवेदना से उपजी हुई थी, तो संवेदना का योगदान होता है ये।
जी
मुक्तिबोध ने वैचारिक संवेदना का नाम लिया, तो यहाँ से फिर आगे चलते चलते फिर कहीं पुरस्कार मिल गया, तो तब लगा कि मुझे और ज़्यादा काम करना चाहिए।
जी।
तो पुरस्कारों की मैंने सूची दे रखी है, 30-32 पुरस्कार मेरी किताब में लिखे हुए हैं सारे जी।
जी सर।
तो उसको खैर, तो इससे क्या है कि इससे आगे आगे जाने की प्रेरणा मिलती है। एक मेरे जीवन में डॉक्टर बलदेव वंशी आए, वो कवि थे।
जी। जी।
उनके कविता लिखने का तरीका मैंने देखा है।
जी।
उनको तो एक प्रतीक भी मिल जाए ना, तो बाज़ार में गए हैं तो पर्ची पास रखते थे, पेन रखते थे पास में, उसमें दो पंक्तियाँ लिख दी और ऐसे जेब में डाल ली। तो मैं सोनीपत में होता था हिंदू कॉलेज में, तो हम लगभग 3 महीने सर्दियों के हम एक ही कमरे में इकट्ठे रहे। तो मैंने उनकी कविता की प्रक्रिया देखी मैंने, तो मैं पर्ची निकाल कर मैं चुपके से पढ़ लिया करता था कि क्या नोट किया इन्होंने।
जी।
तो कोई ना कोई प्रतीक, कोई ना कोई बिंब, कोई ना कोई मार्मिक पंक्ति उसमें एक लिखी होती थी। बाद में फिर जैसे जूं जूं मैं लिखने में आया, उन्होंने मेरी एक कविता अच्छी थी और वो उन्होंने मुझे लेकर 4-5 प्रोफेसरों के घर गए। मैं युवा था, 1978 के आसपास की बात है। तो कहा देखो अशोक ने कितनी अच्छी कविता लिखी थी, वो तो 40-42 की उम्र थी उनकी।
जी जी।
तो मुझे लगा भी ये कह रहे हैं तो कविता अच्छी ही होगी। और बाद में मुकेश जी उन्होंने 1979 में इंद्रप्रस्थ प्रकाशन, जो बहुत बड़ा प्रकाशक था तब भी, वहाँ से मेरी वो किताब छपाई। 1979 में मेरी पहली किताब थी वो, 24 साल की उम्र में मेरी पहली किताब छप गई। तो ये भी तो प्रेरणा थी, तो कोई ना कोई प्रेरणा बनता है जी इसी तरह से, तो चलता रहता।
दोस्तों, मेरे पास एक मेरे हाथ में पुस्तक है, अशोक भाटिया @ लघु कथा, जो संपादित की है मेरे मित्र डॉक्टर राधेश्याम भारती, मेरे पास ही बैठे हैं वो। और मैं इसके अंदर सर का वो देख रहा हूँ तो 15 पेज के अंदर तो इनकी प्रकाशित पुस्तकें, शोध, आलोचना, और अंग्रेजी में प्रकाशित पुस्तकें, सारे शोधों के नाम जो 72 हैं लगभग, और 47 पुस्तकों के नाम, और बहुत सारे प्रोजेक्ट साथ में हैं। सम्मान पुरस्कार की बात करूं तो 33 पुरस्कार हैं और बड़े बड़े हैं, छोटे की तो उन्होंने इसमें गिनती नहीं की है। और एक विशेष पुरस्कार जो 2017 में हरियाणा साहित्य अकादमी पंचकुला से मिला, बाबू बाल मुकुंद गुप्त सम्मान। तो ये किताब है मेरे हाथ में, और ये सारी 15 पेज मतलब इसी में भरे हुए हैं। तो अगर ये मैं एक अकेला ही ये पढ़ना भी शुरू कर दूंगा तो पूरा एक घंटा मेरे को इसके लिए चाहिए, शायद ज़्यादा ही लग जाए। तो उनके काम के बारे में तो, उनके व्यक्तित्व के बारे में और कृतित्व के बारे में तो मैं अपनी छोटी सी इस अपनी वाणी से इतना कह नहीं सकता कि इन्होंने इतना काम किया है। सर, आपसे एक अगला प्रश्न ये है कि दुष्यंत जी ने कहा था कि हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। आपका लेखन अक्सर सामाजिक और मानवीय मुद्दों पर रहा है। लघु कथा और व्यंग को क्या सामाजिक बदलाव का एक बहुत बड़ा सोर्स, बहुत बड़ा माध्यम माना जा सकता है, और किस तरह से?
बड़ा अच्छा सवाल आपने किया।
जी सर।
ये जो आपने शेर सुनाया ना दुष्यंत कुमार का, <clears throat> साए में धूप, उनका गज़ल संग्रह है, सिर्फ 52 गज़लें हैं।
जी। हाँ जी, जी जी जी
तो 1975 में आया था, आपातकाल की लिखी हुई है ये सारी।
जी जी सर, जी सर।
तो ये हिमालय से गंगा जो निकलती है ना जी, हिमालय जो है वो हमारी सोच और संवेदना का स्रोत है।
जी, क्या बात।
वहाँ से रचनाओं की गंगा निकलती है और वो जितनी गहराई से, शिद्दत से आप सोचेंगे और महसूस करेंगे, उतनी शिद्दत से वो गंगा प्रवाहित होगी, उसकी धार उतनी ठंडी और मीठी और तीव्र होगी। तो लघु कथा और व्यंग्य की जहाँ तक आप बात कर रहे हैं, ये समाज में बदलाव ला सकती हैं, लेकिन बदलाव आता है धीरे धीरे। लोगों की चेतना में बदलाव लाने की ज़रूरत है, उससे बदलाव अपने आप समाज में आता है। अब ये दोनों विधाओं का आपने नाम लिया, ये बड़ा अच्छा सवाल आपने किया।
जी सर।
ये दोनों विधाएं लोकप्रिय हैं, व्यंग्य में भी रोचकता होती है और व्यंग्य लोकप्रिय और होना चाहिए, और ये दोनों समाज को बेहतर बनाने का कारगर हथियार इसलिए हो सकते हैं कि इनको पढ़ना आसान है, ये लंबी लंबी कहानियाँ या उपन्यास नहीं हैं, इसलिए साधारण पाठक भी इनको पढ़ सकता है।
जी। जी।
हर एक का अपना महत्व है, बड़े उपन्यासों का भी महत्व है, लेकिन साधारण पाठक व्यंग्य और लघुकथा को पढ़कर समझ सकता है और इसलिए इससे व्यंग्यकारों के, लघुकथाकारों की जिम्मेवारी बढ़ जाती है कि वो ऐसा साहित्य दे जो लोगों की चेतना पर दस्तक दे और बदलाव की भूमिका का निर्वाह करे।
जी। जी। सर, आपने बाल साहित्य पे बहुत काम किया है।
आज के डिजिटल युग के अंदर जो बच्चे हैं 7-8 घंटे वो मोबाइल पे बिताते हैं, स्मार्टफोन पे बिताते हैं, तो इस क्षेत्र के अंदर साहित्यकारों के लिए आप क्या कहना चाहेंगे कि बच्चों के लिए किस तरह का साहित्य लिखें, और आप अपने बारे में भी बताएं कि आपने किस तरह का साहित्य लिखा है और दर्शकों को वो कहाँ उपलब्ध हो सकता है, स्पेशली बच्चों को, क्योंकि बच्चे जो है ना वो आने वाले समय का भविष्य हैं। अगर उनके अंदर संस्कार आएंगे, पढ़ने की प्रेरणा उनको मिलेगी इस उम्र के अंदर ही, डिजिटली वो स्क्रीन से थोड़ा सा दूर रहेंगे, बहुत लंबा समय वो बिताते हैं तो उससे मन पे और शरीर पे बड़े नकारात्मक प्रभाव पड़ते हैं। तो इन सब चीज़ों के लिए आपका साहित्यकारों के लिए क्या संदेश है और कैसे वो काम करें और बच्चों तक वो बातें वो कैसे पहुंचा सकें, और आपका साहित्य कहाँ वो अवेलेबल है जो वो बच्चे या उनके पेरेंट्स उनको दे सकें पढ़ने के लिए?
आपने तो एक सवाल में बहुत सारे सवाल पूछ लिए, और लेकिन सारे ही उपयोगी हैं सवाल आपके, कोई भी उपेक्षित करने योग्य नहीं है।
जी सर। जी सर। जी। जी सर।
मुकेश जी, बात यह है, अगर थोड़ा अप्रिय बात कहूँ तो बाल साहित्य में बच्चे लगभग उपेक्षित हैं।
जी। जी। जी।
ये मैं थोड़ी कटु बात कह रहा हूँ। उपेक्षित इस तरह हैं कि हमारा बहुत सारा बाल साहित्य है वो कृत्रिमता की भेंट चढ़ा हुआ है। हम सीधे सीधे बच्चों की जो दिक्कतें हैं, बच्चों की जो परेशानियां हैं, बच्चों का जो भोलापन है, बच्चों की जो चालाकी है, या बच्चों को सही राह पर लाने के लिए रोचक ढंग से जो लिखने के जो तरीके हैं, उन तरीकों का इस्तेमाल हम आम तौर पर नहीं कर रहे हैं।
जी।
कुछ लेखक बड़े अच्छे लेखक हैं बाल साहित्य में, बाल स्वरूप राही हैं, डॉक्टर प्रकाश मनु हैं, दिविक रमेश हैं, ऐसे बहुत सारे रचनाकार हैं।
जी। जी। जी।
लेकिन इधर एक ऐसी होड़ मची है कि बाल साहित्य का नाम अगर तुक मिला दी पीछे तो, या बीच में चिड़िया, खरगोश, कौवा आ गया तो आपका बाल साहित्य बन गया।
जी।
अब उससे क्या होता है, बच्चों को कुछ मिलता नहीं, बच्चों को कुछ मिलेगा नहीं तो वो क्यों वो पढ़ेंगे। तो ये एक अपने आप में, मुकेश जी आपने बहुत बड़ी बात कही, ये चुनौती है कि बच्चों को बाल साहित्य की तरफ कैसे आकृष्ट करें।
जी। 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 जी।
इसकी दो चीज़ें हैं। एक, लिखने के लिए लेखक को बच्चा होना पड़ेगा। क्या आपके भीतर वो बच्चा जीवित है जो था बचपन में?
जी। जी। जी।
अगर वो आपने वो जीवित रखा हुआ है तो फिर आप लिखिए। दूसरी बात है प्रकाशन की। आप किताब को वहाँ छपवाइए जहाँ पेपर बैक और कम से कम उसकी कीमत हो, ताकि जो माता पिता हैं बच्चों के या खुद बच्चे भी खरीद सकें।
जी। जी।
देखो, ये छिपी हुई बात नहीं है कि कोई भी व्यक्ति ऐसे किताब उठाएगा, आप जो मर्जी कर लें, एक बार सरेआम या चुपके से वो मूल्य ज़रूर पड़ता है कि क्या उसकी जेब और ज़रूरत के मुताबिक वो किताब है।
जी। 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 जी।
अब अगर बच्चों को उन लघु कथाओं में या कविताओं में उनके हाव भाव, उनकी चालाकियाँ, उनका उठा पटक, उनके लालच, उनका खान पान वो नहीं मिलता है तो उनकी दुनिया तो उसमें है नहीं, तो फिर वो नहीं उनको पढ़ेंगे।
जी जी
तो मैं अपनी बात ज़्यादा नहीं करना चाहता, लेकिन मेरी बाल कांड नाम से मेरे एक बाल कांड है और एक ताना बाना नाम से बाल कांड 2, ये दो पुस्तकें हैं।
जी जी
अनुज्ञा बुक्स दिल्ली है, वहाँ से वो छपी हैं और अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है।
जी सर। जी।
उनको मैंने पहले कहा था कि सरल छापिएगा और कम कीमत रखिएगा, और वो सिर्फ 30 रुपये में हैं।
बहुत बढ़िया,
और अगर कोई लेना चाहे, हम जो जितना पैसा देना चाहे हम उतने भी वो कर लेते हैं।
बहुत बढ़िया। दोस्तों सर की मैं यहाँ खासियत बता दूं, ये बहुत सारी अपनी किताबें जैसे अंधविश्वास पे इनकी किताबें हैं, बाल साहित्य की किताबें, इनको कभी किसी बात का ये लालच नहीं रहा कि मेरे को अपनी पुस्तक से जो इन्होंने प्रकाशित करी है उससे किसी तरह का मुनाफा हो। ये तो अपने जेब से पैसे लगा के भी साहित्य का बड़ा प्रचार प्रसार करते हैं। अपनी पुस्तकें तो देते ही हैं, लोगों की और साहित्यकारों की पुस्तकें भी वो आमतौर पे भेंट करते हैं। तो कभी भी ना मैंने देखा नहीं उनको, क्योंकि मेरा परिचय पिछले 20 सालों से है और मैंने कभी उनको देखा नहीं है कि कभी वो इस माध्यम से, ये सेवा का माध्यम उन्होंने बनाया हुआ है।
मुझे अचानक एक प्रसंग याद आया, बड़ा रोचक प्रसंग है।
जी सर।
आज से 5-6 साल पहले मुकेश जी, करनाल के ना अलग अलग स्कूलों में हम छात्र और पुस्तकें नाम से एक आंदोलन लेकर जाते थे।
जी।
तो कई बार हमारे BEO block education officer भी उसमें होती थी, सपना जैन भी रही एक बार। तो हम उसके बाद किताबों की प्रदर्शनी लगाते थे, ऐसी किताबों की जो उन स्कूली बच्चों के काम आती हों और बहुत कम कीमत की हों।
बहुत बढ़िया।
लेकिन उन कम कीमत ख़ास तौर पर सरकारी स्कूलों में जाते थे, लेकिन कई बार वो कम कीमत भी नहीं होती थी उनके पास।
जी।
मुझे याद है कि एक प्रदर्शनी लगी हुई थी, तो एक शायद 7वीं 8वीं की छात्रा होगी, वो कोने में खड़ी हुई, तो हम सामने बैठे हुए, तो एक एक क्लास को बुलाकर आगे कह रहे थे आगे जाते जाओ। वो लड़की वहाँ खड़ी, एक बार देखकर फिर वो खड़ी वहाँ। फिर मैंने बुलाया, मैं कि बेटे इधर आओ, कोई किताब चाहिए क्या? हाँ।
जी।
कौन सी किताब चाहिए? ऐसे इशारा किया। किताब का नाम था लड़कियों का इनकलाब जिंदाबाद, और किताब लिखी थी श्री विकास नारायण राय ने, जो यहाँ डायरेक्टर रहे हैं, IPS हैं, बड़े मशहूर हैं, सब जानते हैं।
क्या बात। जी जी जी।
तो मैंने कहा इसकी कीमत 20 रुपये है, तुम्हारे पास 20 रुपये हैं? तो उसने ऐसे मुट्ठी थी, मुट्ठी ऐसे खोली, एक 10 का नोट था और एक 2 रुपये का सिक्का था।
क्या बात।
उसके पास 20 रुपये नहीं थे, लेकिन वो किताब चाहती थी। ये बड़ी महत्वपूर्ण बात है। तो हमने उसे 12 रुपये लिए और उसको किताब दी। अब उसके लिए उस किताब का कितना अधिक महत्व है।
या मुकेश जी एक और बात निकलती है, बातें तो बहुत हैं, आप ये तो इंटरव्यू जितना मर्जी चलाते जाओ, कि किताब लिखने वालों को, किताब छापने वालों को सिर्फ लिख और छाप कर घर में नहीं बैठ जाना चाहिए।
जी जी सर। जी सर। जी सर।
अपनी किताब लीजिए और बाहर जाइए, झोले में लेकर जाइए, अटैची में लेकर जाइए और लोगों के सामने रखिए। उनको क्या पता कि दिल्ली से कौन सी किताब छप रही है।
जी
मैं आपको एक अनुभव बताऊं जी, और अगर समय हो तो।
जी। जी सर। जी।
हम <clears throat> Uttarakhand में गए थे विकास नारायण राय जी के साथ, और 10 में से 5 दिन मैं साथ में रहा।
जी।
लोग उन किताबों पर टूट कर पड़े। एक ऐसी जगह थी जहां उन स्कूल के अध्यापकों की ट्रेनिंग चल रही थी। पहले वो प्राइमरी सेक्शन था, फिर दूसरे टीचर थे, और बीच में एक घंटा ऐसा था जहां उनका लंच का टाइम था। और उस समय वो, मतलब आप मानेंगे नहीं, मैंने खुद 6,600 रुपये की किताबें उस 1.5 घंटे में बेची हैं।
क्या बात।
इसका मतलब क्या है? दूर दराज के इलाकों में किताबें नहीं पहुंचती, वो कैसे जाएं? अपना झोला उठाइए, अपनी अटैची उठाइए, और अगर आप में वो तड़प है कि लोग तक बात पहुंचे तो अपनी किताबें लेकर जाइए।
पिछले दिनों मैं एक स्टैट पढ़ रहा था, एक आंकड़े के अनुसार लघु कथा की लोकप्रियता बढ़ी है डिजिटल युग के अंदर। सोशली मतलब ये इसके अनुसार कि 30% लोग ज़्यादा उसमें रुचि लेना शुरू कर रहे हैं, 30% लोग ज़्यादा पढ़ रहे हैं वो सोशल मीडिया पे आने की वजह से। तो ऐसा वाकई में है क्या फिजिकली भी लोकप्रियता लघु कथाओं की बढ़ती जा रही है? ऐसा है तो किस तरह से, वो क्यों हो रहा है ऐसा?
ये बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है। दरअसल इसके भी दो पक्ष हैं, एक प्रिय पक्ष है और अप्रिय पक्ष भी है।
जी सर। जी
और हम लघुकथा लेखक जो हैं अक्सर अप्रिय पक्ष की बात ही नहीं करते। भैया बात नहीं करोगे तो कैसे पता लगेगा कि अप्रिय पक्ष है भाई?
जी।
लघु कथाएं निरंतर लोकप्रिय होती जा रही हैं। आज मुकेश जी स्थिति यह है कि अलग अलग विश्वविद्यालयों में लघु कथा पाठ्यक्रम में शामिल हो चुकी है।
क्या बात,
3 विश्वविद्यालयों में तो मेरी लघु कथाएं भी शामिल हो चुकी हैं।
बहुत बढ़िया।
एक मंगलौर विश्वविद्यालय है और एक मध्य प्रदेश में हिंदी ऑनर्स में लगी है, और एक और मुझे याद नहीं, हरियाणा बोर्ड में भी लगी हुई है, और दिल्ली के CBSE के पाठ्यक्रम में भी लघु कथाएँ लगी हैं।
जी।
इसके लोकप्रिय होने के कई कारण हैं।
जी।
ये आपने ठीक फरमाया, सबसे बड़ा तो डिजिटल युग होने की वजह से है।
जी।
इतने ग्रुप बने हुए हैं, मतलब कोई अपनी लघु कथा है, कोई ब्लॉग बने हुए हैं, और ये लघु कथा के परिंदे जैसे मैंने बताया आपको, और हज़ारों हज़ार उसमें लेखक पढ़ते हैं, लिखते हैं, चर्चा करते हैं, और उससे लघु कथा आगे बढ़ रही है। सबसे बड़ी बात यह कि थोड़े से समय में इस पर बात की जा सकती है। जिनके पास समय की कमी है वो भी इसको पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं और चर्चा कर सकते हैं।
जी जी।
अब इसकी कमी वाली बात क्या है? हम ये कहते हैं जी समय की कमी के कारण ये सामने आया है, लघुकथा आई है। अगर समय की कमी है तो भाई वो तो लघुकथा के लिए भी कमी हो सकती है, और फिर ये भी हो सकता है कि लघुकथा को ध्यान से ना सुने। अगर समय की कमी से ही पाठक वर्ग इधर आया है तो लघुकथा लेखकों का ये भी जिम्मा बनता है कि उनको ऐसा श्रेष्ठ और गंभीर साहित्य दे जो उनकी चेतना में बदलाव ला सके।
जी।
एक तो बात यह है।
जी।
फिर दूसरी बात यह भी है कि जो लोकप्रियता जो है ना, एक होती है बाजारू लोकप्रियता।
जी।
हमें बाजारू लोकप्रियता नहीं चाहिए। हमारे यहाँ क्योंकि लोकप्रिय है इसलिए लोग फटाफट दे दनादन लघुकथा लिखना, और एक ने तो मुझे ऐसा कहा कि ये मैंने 16 दिन में ये संग्रह लिखा है, आप इसकी भूमिका लिख दीजिए। मैं कहा आपने 16 दिन में अगर एक किताब लिख दी 100 पेज की, तो मैं समझ सकता हूँ कि उसमें चेतना और संवेदना और कल्पना और रचनात्मकता कितनी होगी, तो ये सारी बातें हैं, उन पर भी ध्यान दिया जाना चाहिए।
कितनी स्तर की होगी।
उसका अप्रिय पक्ष भी है।
जी।
निश्चित रूप से लघुकथा की लोकप्रियता बढ़ी है और वो एक बहुत बड़ा काम ये कर सकती है कि जो लोग साहित्य से दूर जा रहे हैं या जिनको साहित्य का पता नहीं है, वो बेहतर लघुकथाएं देकर, जिनमें थोड़ी कलात्मक स्पर्श है, साहित्यिकता है, संकेतात्मकता है, सुंदर ढंग से कही हुई बात है, ऐसी रचनाएं देकर वो उनको साहित्य के प्रति उनकी रुचि पैदा कर सकते हैं और इससे लघुकथा भी आगे बढ़ेगी, साहित्य भी आगे बढ़ेगा, उनकी सोच भी आगे बढ़ेगी और हमारा समाज भी विकास करेगा।
जी। बहुत बढ़िया सर, वाकई ये एक नैतिक जिम्मेदारी भी बनती है साहित्यकारों की कि वो इस तरह से जैसे सर ने बताया वो काम करें और रुझान पैदा करें। सर, आपके जीवन में कोई ऐसी घटना जिसको आपने किसी मंच से आज तक साझा ना किया हो और ये Beyond Boundaries के मंच से आप कहना चाहते हो पहली बार, ताकि हमें भी लगे कि भाई सर आए थे और एक नई बात वो हमारे दर्शकों के लिए बता के गए हैं।
<laughs> आपने बंधन में बांध दिया। चीज़ें तो बहुत हैं, देखो <clears throat> नकारात्मक भी होती हैं, सकारात्मक भी होती हैं, लेकिन फिर आदमी जिद करके ना उसमें से सकारात्मक चीज़ें निकाला करता है।
जी जी।
निराशा अपनी जगह है, लेकिन हर अंधेरे के बाद फिर उजाला होता है।
जी
तो एमए का एक प्रसंग सुनाता हूँ। एमए के भी बहुत सारे प्रसंग हैं, एक छोटा सा प्रसंग सुनाता हूँ जी।
जी सर।
<clears throat> मैं सनातन धर्म कॉलेज अम्बाला छावनी का विद्यार्थी रहा हूँ और यह मेरा सौभाग्य रहा है कि वहाँ हमारे हिंदी के एक से एक श्रेष्ठ अध्यापक पढ़ाने को मिले हैं और उन्होंने ही बनाया है। मैं उनका बहुत आभारी हूँ, मेरे पास शब्द नहीं है कुछ कहने को।
क्या बात।
लेकिन एक प्रसंग था, एमए में, और हमारे जो विभागाध्यक्ष थे श्री गणपत राय गुप्त जी थे, बड़े सरल और निश्चल स्वभाव के थे।
जी।
अध्यापन तो बहुत श्रेष्ठ कोटि का बेशक नहीं था, लेकिन नियमितता थी और बड़े ही शिद्दत के साथ वो पढ़ाया करते थे। और मैं वैसे शुरू से शरारती था, लेकिन वहाँ तक मेरी शरारतें कम हो चुकी थी और मेरा लक्ष्य था विश्वविद्यालय में प्रथम स्थान पाना।
क्या बात।
तो पूर्वार्ध में मैं प्रथम स्थान नहीं पा सका, तो मुझे उसकी निराशा भी थी। तो उन्होंने मुझे एक झूठ बोला, मुझे बुलाया और कहा कि तुम्हारे जो प्रथम आया है मैं पूर्वार्ध में, उससे सिर्फ 2 नंबर आपके कम हैं, आपका तीसरा स्थान है और आपके उससे सिर्फ 2 नंबर कम है। मैं बड़ा उत्साहित हुआ, मैं कहा 2 नंबर तो हम देख लेंगे फिर। तो खूब मेहनत की, लेकिन जब जनवरी आ गई तो तब वार्षिक परीक्षा ही हुआ करती थी, सेमेस्टर सिस्टम नहीं था। जनवरी आ गई तो फिर मैं वैसे ही दफ्तर में गया तो मुझे पता लगा कि जो छात्रा प्रथम आई थी उससे मेरे 16 नंबर कम थे,
जी। जी।
लेकिन उन्होंने मुझे प्रोत्साहित करने के लिए यह झूठ बोला था।
क्या बात।
और तब तक मेरी लगभग तैयारी हो चुकी थी, लेकिन क्योंकि मैं पूर्वार्ध में सिर्फ मेरी ही प्रथम श्रेणी में मेरे नंबर आए हुए थे, तो मैं थोड़ा थोड़ा मेरे अंदर ना नेतागिरी के कीटाणु भी आए हुए थे, कहना चाहिए ईमानदारी से।
जी। जी जी जी।
और मैं थोड़ी थोड़ी नेतागिरी भी करता था। मेरे आसपास लोग मेरे से पूछते थे अब निबंध कौन सा आएगा, एक निबंध लिखना होता था 3 घंटे का, तो कौन सा निबंध है, तो मैं बताया करता था भाई ये निबंध कर लो।
जी। जी।
तो थोड़ा सा, तो मुझे फिर उन्होंने एक बार घर बुलाया, घर बुलाकर सिर्फ इतना कहा कि मैं देख रहा हूँ कि तुम थोड़ी थोड़ी नेतागिरी करने लगे हो, तो तुम्हें अगर अच्छे नंबर लेने हैं तो इसको छोड़ दो। मुझ पर इस बात का इतना प्रभाव पड़ा, वो बड़े सरल थे, लेकिन इतना प्रभाव पड़ा कि मैंने सिर्फ पढ़ाई पर ध्यान देना शुरू किया। और आज जो मैं बैठा हूँ आज यहाँ पर और विश्वविद्यालय में प्रथम स्थान पाया है, आज मैं बड़े आदर से अपने उन अध्यापक आदरणीय गणपत राय गुप्त जी को स्मरण करता हूँ। ये मेरी आज मैंने जीवन में पहली बार घटना बताई है, मेरे घर वालों को भी नहीं पता है।
शुक्रिया सर हमारे इस मंच पे ये बात साझा करने के लिए। हर एक विद्यार्थी के जीवन में, हर एक अर्जुन के जीवन में कोई ना कोई द्रोणाचार्य अवश्य आता है, और आपके जीवन में भी आए और आपके लिए उन्होंने वो प्रेरणा का स्रोत भी स्वाभाविक रूप से बने, और आपने ये बात हमारे साथ साझा की, उसके लिए आपका बहुत बहुत आभार। सर, चलते चलते उन युवा साहित्यकारों के लिए जो भविष्य में आने वाले इस पताका को लहराएंगे पूरे भारत में और दुनिया के अंदर, उनके लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे, स्पेशली उनके लिए जो लघु कथा में और व्यंग के अंदर अपना भविष्य बनाना चाहते हैं?
ये कोई छोटा सवाल नहीं है, चाहे लोककथा और व्यंग्य पर है, सवाल बहुत बड़ा है।
देखिए, मैंने अभी आपको एक परंपरा लघुकथा सुनाई थी और युवा पीढ़ी के लिए एक उनके पास तो दायित्व है ही, वरिष्ठ रचनाकारों का भी दायित्व होता है, आलोचकों का भी दायित्व होता है, और शायद इसी नाते आपने प्रश्न भी पूछा है।
जी जी सर।
देखिए, मैं एक दो बातें ज़रूर कहना चाहता हूँ कि पहली बात, अपनी संवेदना को बचा कर रखना, बनाए रखना बहुत ज़रूरी है।
जी बहुत बढ़िया।
बिना संवेदना के बेहतर रचना नहीं लिखी जा सकती। आप सिर्फ दिमाग से लिखेंगे तो वो वैसा प्रभाव नहीं छोड़ेगी जैसा कि संवेदना का रासायनिक मिश्रण होने के बाद जो रचना लिखी जाती है उसका असर होता है।
क्या
समाज को समझना, समाज धीरे धीरे समझ में आएगा और उसके लिए आपको अनुभवी होना पड़ेगा, और अनुभवी होने के लिए घर से बाहर निकलना पड़ेगा, लोगों से मिलिए। आपने प्रेमचंद का जिक्र किया था शुरू में।
जी सर, जी सर।
प्रेमचंद शाम के वक्त अपने घर के दरवाजे के बाहर बैठ जाते थे और आते जाते लोगों से बातचीत करते रहते थे और अपने आप को अपडेट करते थे।
जी। जी।
इसीलिए उनका संपादन हो, चाहे जागरण का, हंस का, उनके लेख हों, उनके निबंध हों, उनकी कहानियाँ, उपन्यास, नाटक सभी हमें प्रभावित करते हैं। तो दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप पढ़ें ज़्यादा, लिखें कम। लिखने पर अभी जोर मत दें, बल्कि जो लिखा हुआ है श्रेष्ठ साहित्य है, उनको पढ़ें और सिर्फ पढ़ना नहीं, उनका विश्लेषण करें, देखें वो क्यों अच्छा है, उसमें क्या खास बात है।
जी।
भाई चेखव ने कहानी लिखी तो वो क्यों प्रसिद्ध हुई? अब एक क्लर्क की मौत कैसे कहानी लिखी गई? एडगर एलन पो ने सिर्फ एक अंतरात्मा की आवाज़ में सिर्फ एक ही व्यक्ति का पूरा का पूरा डायलॉग बोल दिया, पहले से लेकर आखिर तक कोई व्यक्ति और कुछ बोल ही नहीं रहा है, और वो विश्व की श्रेष्ठ कहानी कैसे बन गई? आप इसको देखिए और पहचानिए। और जहाँ तक व्यंग्य की बात है या लघुकथा की बात है, आप दूसरी विधा के भी श्रेष्ठ साहित्य पढ़ेंगे तभी पता लगेगा ना कि अच्छा साहित्य क्या होता है। सिर्फ एक विधा को पढ़ना काफ़ी नहीं है। और व्यंग्य को अगर जानना है तो हरिशंकर परसाई को पूरा पढ़ जाइए। उनकी परसाई रचनावली राजकमल प्रकाशन से 1985 में आई थी, 5 खंड है उसके।
जी।
उसमें रोचकता देखिए क्या है और वो किस तरह से हास्य का भी व्यंग्यात्मक प्रयोग करते हैं, ये कला उनसे सीखी जा सकती है।
क्या बात।
और फिर उसके बाद शरद जोशी हैं, इधर प्रेम जन्मेजय हैं जो व्यंग यात्रा त्रैमासिक पत्रिका निकालते हैं, उसके अंक भी देखने चाहिए।
जी। जी।
हरीश नवल हैं। इन सबको आप पढ़ेंगे तो उसके बाद लिखना शुरू करेंगे, साथ साथ थोड़ा लिखें, ज़्यादा पढ़ें। और एक बात और, अपना लिखा हुआ तुरंत फुरत छपने को मत दें, चर्चा करें, बड़ों वरिष्ठों को दिखाएं, समीक्षा गोष्ठियों में जाएं और फिर वो जो सुझाव देते हैं उन पर विचार करें, तो आप अच्छे रचनाकार बनेंगे।
जी सर।
धैर्य, रचनात्मक धैर्य से बड़ा कुछ नहीं है। अगर आप में धैर्य नहीं है, रुकना पड़ेगा। झील की तरह बिल्कुल साफ पानी, धैर्य झील की तरह टिका हुआ पानी तभी होगा। गतिशीलता आपके मन में रहे, गतिशीलता कथा में रहे, गतिशीलता व्यंग्य में रहे, लेकिन मन में रचनात्मक धैर्य रहे, तो इन सारी चीज़ों के साथ आप अच्छे रचनाकार बन सकते हैं।
एक शायर ने कहा था कि बात निकलेगी तो दूर तलक जाएगी, और मैं यहाँ कहता हूँ कि दिल से निकलेगी तो दूर तलक जाएगी। जैसे सर ने अभी कहा कि अनुभव भी जरूरी है, एक अच्छा वक्ता बनने के लिए अच्छा श्रोता होना जरूरी है, उसी तरह से एक अच्छा लेखक होने के लिए एक अच्छा पाठक होना जरूरी है। जितना आप पढ़ेंगे उतना आप गहरे उतरेंगे, उतने में समुद्र से मोती निकाल के लाएंगे और आपके रचना के अंदर प्रभाव आएगा और आपका अनुभव और कल्पना जो उसके अंदर मिलेगी तो वो शानदार एक मिठाई बनेगी जिसे लोग खाना पसंद करेंगे। सर, सुभद्रा कुमारी चौहान जी कहती थी कि लेखन तो आत्मा की संतुष्टि का साधन है, पहचान तो उसकी अनुगामी मात्र है। तो मैं इस पूरी परिचर्चा में और आपके जीवन को जब देखता हूँ तो ये लगता है कि आपके लिए वाकई लेखन एक संतुष्टि का काम है, आपने कभी पहचान के लिए काम नहीं किया, तो आपका वाकई जो जीवन है वो हमारे सबके लिए, समाज के लिए और स्पेशली साहित्यकारों के लिए, नवोदित साहित्यकारों के लिए एक मार्गदर्शन का काम भी करता है और एक प्रेरणा का काम भी करता है। और आप एक लाइट हाउस की तरह से ऐसे ही चमकते रहें और समाज को अपने साहित्य के जरिए, अपनी आलोचना और अपने कविताओं, अपनी लघु कथाओं के जरिए ऐसे ही प्रेरित करते रहें। और मैं अंत में यही कह के अपनी वाणी को विराम दूंगा कि जैसे सर ने निस्वार्थ भाव से साहित्य की सेवा की है, ऐसे ही हम सब अपने अपने क्षेत्र के अंदर जो भी हम काम करते हैं निस्वार्थ भाव से करें। और अगर मन के अंदर कुछ करने की इच्छा है, लगन है और ईश्वर ने हमें उस काबिल बनाया है तो हमें कंट्रीब्यूट करना चाहिए, चाहे हम किसी भी क्षेत्र में हैं, हमें निस्वार्थ कंट्रीब्यूट करना चाहिए। ठीक है, हम भी तो कुछ देना सीखें इस समाज के जरिए, परिवार के जरिए, इस देश के जरिए जिन्होंने हमें बहुत कुछ दिया है। हमारी भी एक नैतिक जिम्मेदारी बनती है जिसे हमारे शास्त्रों के अंदर ऋण के रूप में कहा गया है, तो वो ऋण देना भी हमारी जिम्मेदारी दी है, बनती है। जैसे सर आज भी इस उम्र के अंदर भी इतना काम कर रहे हैं, हमें उनसे प्रेरणा लेनी चाहिए। दोस्तों, यदि आपको लगता है कि आज का ये वीडियो लोगों के अंदर प्रेरणा पैदा कर सकता है, साहित्य के प्रति एक रुझान पैदा कर सकता है, और जो इंसाइट मुझे मिले हैं, जो इंसाइट आप दर्शकों को मिले हैं, वो और लोगों तक भी पहुँचे, तो आप इस वीडियो को शेयर अवश्य कर दें। और जिस विषय पर आप चाहते हैं मैं आपके लिए वीडियो लेकर आऊँ, उसे कमेंट में अवश्य लिख दें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें नोटिफिकेशन बेल के साथ। मिलते हैं अगले एपिसोड में फिर एक नए विषय और एक नए व्यक्तित्व के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय भारत, जय हिंद।